अस्सलाम वालेकुम everyone and welcome back to my channel. I hope आप सब ठीक होंगे। तो आज हम बनाएंगे Aloo Matar Gobi ki sabji. तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें ताकि आप लोगों को हमारी नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो चलिए इसकी recipe स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये आधा किलो गोभी ले लेंगे, इसे इस तरह से अक्खी अक्खी कट कर लेंगे। फिर ये थोड़े मटर, एक छोटा कप है, ये फ्रोज़न मटर है और ये एक आलू है। आप लोग आलू एक से दो भी डाल सकते हो। सबसे पहले हम पेस्ट बनाने के लिए चार लहसुन की कलियाँ, एक छोटा टुकड़ा अदरक का और ये दो मीडियम साइज़ की प्याज है, इसे भी हम मोटा मोटा काट कर जार में ऐड करेंगे। इसका हम पेस्ट बना लेंगे। दोनों प्याज डाल देंगे और अब हम इसका पेस्ट बना लेंगे। और ये तीन टमाटर है, इसका भी हम पेस्ट बना लेंगे मिक्सर में ग्राइंड करके। ये प्याज का पेस्ट रेडी हो गया है और ये टमाटर का पेस्ट है, तीन टमाटर जो थे। सबसे पहले हम पतीली में दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल जब गर्म हो जाए तो फिर हम हमारी जो गोभी थी आधा किलो वो सारी ऐड कर देंगे इसमें और इसे हम तीन से चार मिनट फ्राई कर लेंगे। और इसे अच्छे से फ्राई करें, इसे हिलाते रहे क्योंकि ये लगना नहीं चाहिए, नीचे जलना नहीं चाहिए। इसे बार बार हिलाते रहे चम्मच से। अच्छे से इसे थोड़ा तीन से चार मिनट क्रिस्पी फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, इसे नीचे ना लगने दे। फिर ये देखिए फ्राई हो गई है। इस तरह से इसका सिर्फ कलर थोड़ा सा चेंज हो जाना चाहिए। फिर इसे हम निकाल लेंगे तीन से चार मिनट फ्राई करके तेल में। फिर एक चम्मच तेल और ऐड करेंगे हम उसी पतीली में। इसमें एक छोटा दालचीनी का टुकड़ा ऐड करेंगे, एक तेज़पत्ता बड़ा ऐड करेंगे और ये आधा चम्मच ज़ीरा ऐड करेंगे और ये पाव छोटा चम्मच हींग ऐड करेंगे। हींग ऐड करके एक मिनट के लिए स्टर कर लेंगे। फिर जो हमारी प्याज का पेस्ट था, ये दो मीडियम साइज़ की प्याज का, इसे हम अच्छे से भून लेंगे ताकि जो उसकी स्मेल है वो चली जाए। अच्छे से चम्मच हिलाते रहेंगे कि ताकि प्याज जो है हमारी लगे ना, इसे मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे। फिर सिर्फ थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए तो उसके बाद हम टमाटर का जो पेस्ट था, टमाटो प्यूरी, वो ऐड कर देंगे। फिर उसमें हम एक चम्मच धनिया पाउडर, पाव चम्मच हल्दी पाउडर और दो छोटे चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे।
इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड नहीं करेंगे, सिर्फ कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे। फिर इसे अच्छे से एक से दो मिनट भून लेंगे ताकि जो है मसाले की स्मेल ना रहे उसमें। फिर हम उसी जार में इस पानी डाल के इसमें ऐड कर देंगे हमारे मसाले में। अच्छे से इसे दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। भून कर गैस की फ्लेम मीडियम कर लेंगे। फिर इसमें हम मटर और आलू जो थे हमारे वो ऐड कर देंगे सारे। ये एक कप मटर है और एक बड़ा आलू है और इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। पानी ऐड करके इसे मिक्स कर लेंगे और हाफ़ टेबल स्पून नमक ऐड कर लेंगे, आधा चम्मच आप लोग आपके टेस्ट के हिसाब से ऐड करें। नमक डाल के भी इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके अच्छे से इसे चला लेंगे। अब हम गैस की फ्लेम स्लो करके इसे पाँच मिनट तक पकने देंगे। फिर पाँच मिनट बाद हम खोल कर एक बार देखेंगे। देखिए ऑयल जो है वो ऊपर आ गया है, तेल अलग हो गया है, सेपरेट हो गया है। इसे अब हम मिक्स कर लेंगे। फिर से इसे हम चला लेंगे। चलाकर अब हम जो हमारी गोभी थी और ये चार हरी मिर्च है बीच में से कट करी हुई, ये ऐड कर देंगे और जो फ्राई गोभी थी वो भी ऐड कर देंगे। ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सारे मसाले जो है वो हमारे गोभी में भी मिक्स हो जाए अच्छे से। मिक्स करके इसे भी हम थोड़ा पानी डाल देंगे। अभी थोड़ा सा पानी ऐड करके, एकदम ज़्यादा पानी भी नहीं डालेंगे, पाव ग्लास के करीब डालेंगे सिर्फ। फिर बाद में और पाव ग्लास डालेंगे, मतलब आधा ग्लास पानी ऐड करके इसे 10 से 12 मिनट तक पकने देंगे गैस की फ्लेम स्लो करके। बीच बीच में चम्मच हिलाते रहेंगे चम्मच से इसे। ये अभी पूरी तरह से Cook नहीं हुई है। इसे हम फिर से दो से तीन मिनट रख देंगे ताकि हमारी गोभी भी जो है वो अच्छे से गल जाए। ये भी हमारी Cook हो चुकी है। गोभी डाल के भी हमें 10 से 12 मिनट या 15 मिनट तक रखना है ताकि गोभी और आलू जो है अच्छे से पक जाए। अब हम इसमें पाव चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे और दो छोटे चम्मच कसूरी मेथी ऐड करेंगे। ये ऑप्शनल है, आप लोग चाहे तो डाल भी सकते हैं नहीं भी। फिर नमक थोड़ा कम था तो फिर से हम थोड़ा सा ऐड कर देंगे। आप लोग भी एक बार लास्ट में चेक कर लें नमक का टेस्ट। फिर इसे अच्छे से मिला लेंगे। एक से दो मिनट तक अच्छे से इसे भून लेंगे।
भूनने के बाद गैस की फ्लेम हाई करके थोड़ा भून लेंगे, फिर थोड़ा हरा धनिया ऐड करके भी अच्छे से भून लेंगे, मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। और अब हम इसे सर्व कर लेंगे। सर्व कर लेंगे और इसे पराठे के साथ खाए, बहुत ही टेस्टी लगती है ये भाजी। ट्रस्ट मी, ये भाजी बहुत ही टेस्टी बनी थी। आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिए और हमें कमेंट्स में बताइए कि आप लोगों को हमारी Recipes कैसी लगती है। अच्छी लगी तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।